UPSC के बारे में कुछ रोचक तथ्य इस प्रकार हैं। UPSC की स्थापना 1 अक्टूबर 1926 को संघिय लोग सेवा आयोग के रूप में की गई थी। UPSC की पहली परीक्षा 1927 में हुई थी। UPSC द्वारा आयोजित सिविल सेवा परीक्षा CSE को दुनिया की सबसे कठिन परीक्षाओं में से एक माना जाता है, जिसमें केवल लगभग 0.1-0.3% उम्मीद्वार परीक्षा में उत्तीन होते हैं। CSE तीन चर्णों में आयोजित किया जाता है, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और व्यक्तित्व परीक्षन साक्षातकार। UPSC भारतिय वन सेवा परीक्षा, इंजिनेरिंग सेवा परीक्षा, सन्युक्त रक्षा सेवा परीक्षा और राष्ट्रिय रक्षा अकादमी परीक्षा सहित कई अन्य परीक्षाएं आयोजित करने के लिए जिम्मेदार है UPSC का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके चार ख्षेत्रिय कार्यालय मुंबई, कोलकाता, चैन्नई और इलाहाबाद में स्थित हैं UPSC के अध्यक्ष और आयोग के अन्य सदस्यों की नियुक्ती भारत के राष्ट्रपती द्वारा की जाती है 2020 में रिकॉर्ड दस लाख हुम्मीद्वारों ने UPSC-CAC के लिए आवेदन किया था UPSC पाठ्यक्रम में वर्तमान मामलो, भारतिय और विश्व इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीती विध्यान सहित विशों की एक विस्त्रित शिंखला शामिल है भारत के पूर्व राष्ट्रपती डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, पूर्व प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंध और लेखिका अरुंधती रॉय सहित कई प्रसिध हस्तिया UPSC परीक्षा में शामिल हुई है